Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस तरह का डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। इसको आप सिंगल कलर के धागे में भी बना सकते हैं और दो कलर के धागे में भी बना सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इस तरह फाइव फाइव फंदों के गैप में एक एक फंदा आगे कर लेंगे। फिर हम कंट्रास्ट धागा लेंगे, जैसे मैं इसमें गोल्डन में पिंक कलर का धागा यूज़ कर रही हूँ। उसमें हमें एक फंदे के ऊपर से लेके जाना है नीडल को और फाइव फंदों के नीचे से इस तरह से धागे को लेके जाना है। फिर एक नीडल के ऊपर से धागे को लेके जाएँगे और फाइव नीडल के नीचे से धागे को इस तरह से धागे को सेट कर लेंगे। इस धागे से हमें गैरेज में नहीं बनाना है, इसको प्लेन ऐसे ही बनाना है। फिर जो हमारा गैरेज में धागा लगा हुआ है प्लेन, उससे हम एक सिलाई लगा लेंगे। फिर दूसरी सिलाई में भी फिर हम ऐसे ही करेंगे इसको एक नीडल के ऊपर से, जिस नीडल के ऊपर से हमने धागे को लेके गए थे उसी नीडल के ऊपर से लेके जाना है और जो बाकी की पांच नीडल्स हैं उनके नीचे से हमें इस तरह से धागे को ले जाके फिर एक और सिलाई लगानी है। इस तरह से ये हमारी दो सिलाइयाँ हो गई है। अब तीसरी सिलाई को भी हमने ऐसे ही लगाना है इस तरह से। अब हम थर्ड सिलाई लगा लेंगे और इसी तरह से हम फोर्थ सिलाई को भी लगा लेंगे। एक नीडल के ऊपर से धागे को लेके गए, फाइव नीडल के नीचे से और फिर एक नीडल के ऊपर से इस तरह से धागे को सेट कर लेंगे। फिर एक सिलाई लगाएंगे। इस तरह से ये हमारी फोर सिलाइयाँ हो गई है। अब जो जिस धागे के ऊपर से हम नीडल को लेके गए थे उन दोनों धागों के बीच के बीच में जो नीडल है उसमें हम ये जो फोर धागे जो नीचे लाइनें बनी हुई है इसको हम इस तरह से उठा के उसमें हैंग कर देंगे इस तरह से। और यहाँ पे भी फाइव फंदों के बीच में इस तरह से, इस तरह से इसमें भी फाइव फाइव फंदों का गैप आ जाएगा। और सारे फंदे हम आगे कर लेते हैं ताकि हमारा थोड़ा ये लूज़ हो जाएगा। जब हम फंदे ऊपर करेंगे तो कोई फंदा निकले ना, इसीलिए हम इसको आगे कर लेंगे। फिर हम दो सिलाइयाँ लगाएंगे इस तरह से। अब जो अभी हमने लास्ट में ये फंदे हैंग किए थे उस फंदे को हम आगे कर लेंगे इस तरह फाइव फाइव फंदों के गैप में। अब इस फंदे के ऊपर से हम धागे को लेके जाएंगे और जो बाकी के फंदे हैं उनके नीचे से इस तरह से, इसमें भी हम पांच पांच फंदों के गैप में ही इस तरह से धागे को ले जाएंगे। फाइव नीडल्स के नीचे से लेके जाना है और वन नीडल के ऊपर से धागे को लेके जाना है। फिर वन सिलाई लगाएंगे। अब फिर से हमें इसी तरह से बनाना है इस तरह से।
इस तरह से ये हमारी दूसरी, अब हम दूसरी सिलाई लगा लेते हैं। तो अब इसी तरह से हम तीसरी सिलाई भी कंप्लीट कर लेंगे। थ्री सिलाइयाँ हो गई है। अब हम फोर्थ सिलाई को भी इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। फाइव नीडल्स के नीचे से लेके गए और एक नीडल के ऊपर से धागे को लेके जाना है। फाइव नीडल्स और इस धागे को ना ही हमें ज़्यादा लूज़ रखना है, ना ही ज़्यादा टाइट करना है। नॉर्मल वे पे हमें लेके जाना है। इस तरह से ये हमारी फोर सिलाइयाँ हो गई है। अब फिर से हमारे जो जिस नीडल के ऊपर से हम लेके गए थे धागे को, उसके बीच वाले फंदे में इस तरह से फिर से इसको हमें हैंग कर देना है। इस तरह से। इस इस तरह से इसको हैंग करने के बाद हम सारी नीडल्स जो है उनको हम आगे कर लेंगे इस तरह से, ताकि हमारे कोई नीडल किसी नीडल से धाग, फंदा निकल ना जाए। फिर हम दो सिलाइयाँ लगा लेंगे, वन। अब जैसे हमने इसमें जो बीच में गैप दिया था दो नीडल्स का, आप वैसे भी दे सकते हो, अगर आपने गैप नहीं देना हो तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं इसको। हर फोर्थ सिलाई के बाद यही वाला मेथड रिपीट करना है, पर हमें कंट्रास्ट जैसे उसके अपोज जो पहले हमें हमारा फिफ्थ फंदा था उसमें फोर बार फोर सिलाइयाँ लगाने के बाद उस फंदे को हम चेंज कर लेंगे इस तरह से। जिस फंदे में हमने हैंग किया था दूसरी बार उसके ऊपर से हम धागे को लेके जाएँगे और फिर फाइव फंदों का गैप देंगे इस तरह से। इस तरह से ये दो सिलाइयाँ हो गई हमारी। तीसरी सिलाई के लिए भी हम धागे को ऐसे ही सेट कर लेंगे इस तरह से। और अब ये फोर्थ सिलाई के लिए भी हम धागे को इसी तरह से सेट कर लेंगे और फिर एक सिलाई लगाएंगे। तो ये हमारी फोर सिलाइयाँ जो है लग गई है। अब ये जिस नीडल के हम ऊपर से फंदे को लेके गए थे उन दोनों के बीच वाले फंदे को हम आगे कर लेंगे और जो ये फोर रोज़ है लगाई थी इस धागे को हम इस तरह से इसमें उठा लेंगे सिंगल नीडल की हेल्प से और फिर सारी नीडल्स को आगे करके हम दो सिलाइयाँ लगा लेंगे। इस तरह से या तो आप इस तरह से ही बना सकते हैं, बीच में नीडल्स का गैप देके या बिना नीडल का गैप देके भी बना सकते हैं। ये बच्चों के स्वेटर में बहुत ही प्यारा डिज़ाइन लगता है। अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.